बार्बी की सभी पसंतिदा मिठाया छोटे-छोटे टुकडों में बदल गई है स्ट्रेची शहत, नरम गम, एक स्लाइम केक और यहां तक की पत्र के अंदर साथ की चड़ भी हमारे नए वीडियो में लगु बार्बी की चड़ के विचारों को चाने सिंधी अपनी गुडिया के लिए चाय पार्टी का आयोजन कर रही है मीठे शहत के साथ चाय पीती है लेकिन हनी की ये सेवा उसके बार्बी के लिए बहुत बड़ी है उसे क्या करना चाहिए? ये बार्बी की चाय है सवभाग्य से स्टेफनी और उसके बार भी दोस्ट चाय पारटी में आते हैं गुडिया अब बोर नहीं होगी साथ ही स्टेफनी मिनी शेहत के साथ भी लाई है ये सही है तरल साबुन के साथ सपष्ट गोंद मिलाए हैर स्टाइलिंग जेल जोड़े और अक्रालिक पेंट के साथ इसे हिलाए नेफाचोलिन डिकॉगनिजन गोल को गाढ़ा बनाने के लिए इसमें डाले शेहत की तरह दिखने वाला काढ़ा बनाए स्लाइम को काज की छोटी बोटिल में डाले इसे कॉर्क के साथ बंद करे एक टूथपिक की नोक पर गर्म गोंद लागू करे चारो और छेत करे इसे लकडी के शेहत के चमच की तरह बनाए इसे एक्रालिक पेंट के साथ कोट करे और छूरी का उप्योग करके अतिरिक्त को काट दे चमच को नेल पॉलिस से साथ करे बोटल के चारो और सूतली लपेटे चमच को बोटल में भर दे स्टेफनी गुडिया की मेज पर शहट डालती है ये असली चीज की तरह दिखता है गुडिया बाहर निकल के वहां पहुँच कर शहट का चूरा निकाल लेती है ये खेलने के लिए बहुत ही मज़ेदार है बाराते सभी जगा स्लाइम फैलाती है वे लड़कियों के लिए अपना मजा स्थाना अंतरित करते है वे भी छोटे कीचर के साथ खेलने का आनन लेते है ये गुडिया शहट पूरी तरह से अपने हाथों में फैला हुआ है गुडिया की चाय पार्टी जारी है सिंधी ने स्टेफनी के लिए एक आश्चे ने तयार किया है ये एक स्वादिष्ट केक है चलो एक इच्छा करो स्टेफनी गुडिया के लिए एक फेस्टिव केक चाहती है इच्छा को साकार करना है स्टेफनी ने इस आउसर के लिए थोड़ा साख स्लाइम केक बनाया गुलाबी मिट्टी की रेट को हलकी मिट्टी के साथ मिलाए शेविंग फॉंग जोड़े नरम स्पंजी कीचर गूंद ले इसे एक गोल बॉक्स में डाले एक मिनी केक का आकार दे इसे प्लैस्टिक के गुलाब से सजाए हॉट क्लू बॉक्स के लिए एक प्लैस्टिक गो लगाए सिंधी ने गुडिया को गुलाबी स्लाइम केक का आनन्द लेने के लिए आमंत्रित किया वा, किसने सोचा होगा कि ये स्लाइम है हमें अतिरिक कैलरी से डरना नहीं चाहिए वे तो खुशी से केक का आनन्द लेते है बार्बी के पास और्बिट गम का एक रहस्य में जार है लेकिन जिस चन बार्बी चबाने वाली गम का टुकड़ा चूती है तो वो स्लाइम में बदल जाता है एक कंटेनर में बर्फ स्प्रेच छिड़के कौन स्टार्ज का एक चमज डाले इसे क्लियर ग्लू में डाल दे इसमें बोरेक्स डाल दे और सफेद स्लाइम को मिक्स करे सफेद एक्रेलिक पेंट के साथ बरतन को कोट करे क्लियर नेल पॉलिश का एक और कोट दे और मुद्रित ओर्बिट लेबल सलगन करे ये चूरा चूइंगम के टुकडों के आकार में भर दे और उन्हें और्बिट जार में टाल दे और्बिट चूइंगम अपने हाथों में फैला हुआ है वाओ, टेक इट इजी आधुनिक तक्नीक ने चबाने वाली गम को वास्तरिक स्लाइम में बदल दिया कमरे को कवर करने के लिए और्बिट के एक टुकडे को फैला सकते है बार्बी को ये मज़ेदार गम पहुद ही पसंद है सिंटी गुडिया अथिती के लिए एक उपहार बनाना चाहती है उसे क्या देना चाहिए? कलरफूल गुबबारे जिसमें स्लाइम भरा हो लिक्विड साबून में शैंपू डाले क्लियर ग्लू अड़ करे और थोड़ी टूथपेस्ट थोड़ा शेविंग फोम डाले नेफा जोलिन के कुछ बुन्दे थिकनेस के लिए डाल दे इसमें लिक्विड स्लाइम मिक्स करे इसके साथ एक सीरिंज भरे एक तार को एक छोटे गुबबारे में चिपकाए इसमें स्लाइम भरे गुबबारे को जकडने के लिए पतले तार लपेटे अलग-अलग रंगों के कुछ गुबबारे अंदर स्लाइम के साथ बनाए इन्हें इकठा बान ले एक रबर बेंड के साथ तारों को एक साथ बन दे और सैटिन रिबेन के साथ इसे सजाए गुबबारे कितने मुलायम है क्या वे वास्तव में कभी पॉप नहीं करेंगे बिल्कुल नहीं क्यूंकि इसके अंदर स्लाइम है गुडिया वास्तों में इस मूल को पसंद करती है उन्हें गुबबारे और स्लाइम पसंद है खिलोरों की राजधानी से एक नविंदम समाचार गुडियों को दिख रहा है आचानक मेल्स पर एक स्वादिष्ट उपहर दिखाई देता है ये कैंडी का एक बॉक्स है लेकिन ये रेगिलर नहीं है इसमें रंगिन स्लाइम है एक्रालिक पेंड के साथ एक खाली अंगुठा बॉक्स को कोट करे शीर्ष पर एक्रालिक पॉलिष का एक कोट जोडे कैंडी लेबल सल्लगन करे साथ गोन में थोड़ा पानी डाले बोरिक असीर ओइनमेंड मिक्स करे चेल लॉंडरी डिटरजन डाल दे इसमें वाइट स्लाइम डाल दे इसे चार भागों में विभाजित करे प्रत्यक भाग में अक्रेलिक पेंड जोडे पीले, लाल, हरे और निले रंगों का प्रयोग करे एक बेकिंग कप को बॉक्स में डाल दे कीचड को गेन का आकार दे और उन्हें अंतर डाल दे बार्बी ने अभी से ही कीचड के साथ खेलना शुरू कर दिया एक बार जब वे रंगिन कीचड को अपने हाथों में लेती है तो ये जीवन में आता है कैंडी कीचड एक अध्याद दिशा में दूर रेंगती है जाहिर है ये कुछ महत्व पूर्ण कीचड व्यापार है अलविदा स्लाइम यहाँ एक कुडिया की फूल की दुकान है बार भी कुछ पौधे खरीने के लिए आती है सेल्स गल्स उसे विसमेकारी फूल प्रधान करती है जो स्लाइम में बदल जाते है गोन साफ करने के लिए लॉंडरी डिटरजन का उप्योग करे और थोड़ा शेविंग फोम स्लाइम मिक्स करे इसे काले अक्रेलिक पेंट के साथ रंग दे और उस पर गलिटर डाल दे गलिटर को एक छोटे गिलास में डाले और स्लाइम में डाल दे पौधे को कीचड में स्थीर किया जाता है बार्बी फूल के बरतन से काई लेती है क्या कमाल का पौधा है ये स्लाइम काई प्रकृति में बहुत कम पाया जाता है ये केवल एक ही है सिर्फ बार्बी के लिए एक कैफे में बार्बी अपने पेयका आनन्द ले रही है लेकिन उन्हें एक विशेश आदेश मिलता है ये रेंबो नर्ड्स की डिलिवरी है ये हमारे बार्बी का सबसे पसंद दिदा है एक खाले टिक-टिक बॉक्स के लिए एक मुद्रिक कैंडी लेबल सलगन करे गोन साफ करने के लिए फोन कले का उप्योग करे और बोरेक्स में डाल दे एक तैरना गून ले और इसे बॉक्स में डाल दे बार्बी बॉक्स खोलती है ये पता चलता है कि इन कैंडी में एक स्लाइम सर्प्राइस है वाव! हम बॉक्स से बाहर कैंडी कीचर खीच कर मज़े कर सकते है ये वंडर स्लाइम बहुत ये अच्छा है बार्बी ने इन कैंडीज को नहीं खाया लेकिन उन्हें एक महान तनाव रिलिवर मिल गया हमारे बार्बी मित्र स्नैक्स खाते है कुरकुरे पॉपकॉर्ण के कर्टन के साथ क्या बहतर हो सकता है केवल प्रिंगल्स बार्बी पैकेट खोलती है ऐसा लगता है कि चिप्स पिखल रहे है स्टेशनरी गोन में टूथपेस्ट जोड़े लिक्विड सोप डाले एक्रेलिक पेंट के साथ मिश्रन को रंग दे शेविंग फोम बोरेक्स आड़ करे इसमें सॉफ्ट इलेस्टिक स्लाइम डाल दे इसे एक खाली ग्लिटर टूब में डाले हलकी मिट्टी से टोपी बनाए पाजुए कट करे एक मुद्रित मीनी चिप्स लेबल सल लगन करे दबर्ड स्प्रिंगल्स कीचर को छोटी टूब से अलग अलग दिशाओं में खीचता है किसे और के पास इस तरह का स्नैक्स नहीं है लड़किया दुखी है हम अपनी खुडियों के साथ क्या मनोरंजन कर सकते है स्टेपनी को विचार आया शब्दों को बनाने का गेम खेले हमारे पास बोर्ड के बजाए स्लाइम में लपेटे अक्षर होंगे गोन साफ करने के लिए बोरेक्स डाले पूरी तरह से इसे हिलाए आपको स्पष्ट स्लाइम मिल जाएगा इसे बाहर खीचे इसमें अक्षरों के साथ चोक और मोती लगाए अक्षरों को कीचड में लपेटे स्लाइम को एक साफ बर्तन में डाले एक मुद्रित लेबल सलग न करें जो स्लम ट्रोम ट्रोम कहता है सिंडी ने पहले कभी इस तरह की कीचट नहीं देखी वो बर्तन से सपष्ट कीचट निकालती है और उंगलियों के साथ इसे बाहर खीचती है हम एक शब्द का अनुमान लगाने की कोशिश कर रहे है चलो, पत्र में पत्र से एक शब्द बना हमें अपना पसंद दिता ट्रूम रूम मिल गया इस चैनल को भी शोक है ट्रूम रूम स्लाइम्स नेवर लेट अस डाउन क्या आपको हमारे लगू बार्बी स्लाइम्स पसंद थे फिर टिपणियों में लिखे जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है जो कैंडिज, बॉल्स या अक्षरों की तरह दिखते है और इस वीडियो को लाइक करना ना भूले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे